हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका super fast study and experiment पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Steel Cord Conveyor Belt के बारे में। जी हाँ, क्या होता है Steel Cord Conveyor Belt ये जानेंगे हम। ये जानेंगे कि Steel Cord Conveyor Belt के पार्ट्स के बारे में जानेंगे, उसका कंस्ट्रक्शन कैसा होता है, और ये भी जानेंगे कि आखिर इसका एडवांटेज क्या होता है और नॉर्मल conveyor belt में और Steel Cord Conveyor Belt में क्या डिफरेंस है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, बने रहिएगा बिल्कुल अंत तक। Steel Cord Conveyor Belt, जैसे कि नाम से ही क्लियर है, ऐसे conveyor belt जिसमें स्टील के कॉर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है। इस conveyor belt में रबर्स के अपर लेयर और बॉटम लेयर्स के बीच में एक ऐसा लेयर होता है जिसमें स्टील्स की कॉर्ड्स यूज़ की जाती हैं, यानी कि स्टील की तारें इसमें बीच में यूज़ की जाती हैं। और ऐसा करने का सबसे बड़ा एडवांटेज ये होता है कि ऐसे conveyor belt को ज़्यादा लंबी दूरी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, बहुत ही इफ़ेक्टिवली और बहुत ही अच्छे तरीके से। और साथ में इसकी जो ड्यूरेबिलिटी होती है और इसकी जो लाइफ होती है और बेल्ट का जो स्ट्रेंथ होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए Steel Cords Conveyor Belt का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ ऐसी होती हैं जहाँ पे काफ़ी लंबे कन्वेयर्स बेल्ट्स का इस्तेमाल किया जाता है। अच्छा, अब इसके कंस्ट्रक्शन के बात, बारे में बात कर लेते हैं। सबसे टॉप में आपका टॉप कवर है, उसके बाद कोर कवर है। कोर कवर में ही आपके जो स्टील के कॉर्ड्स हैं वो लगे रहते हैं। अब उसके नीचे में जो रहता है वो आपका बॉटम, बॉटम कवर है। टॉप कवर और बॉटम कवर रबर का होता है, जबकि जो आ, कोर कवर है उसमें रबर के साथ में स्टील की कॉर्ड्स होती हैं। अब स्टील की जो कॉर्ड है वो दो डायरेक्शंस में होती हैं, मतलब कि हर एक एक दूसरे के साथ जो कनेक्टेड है स्टील कॉर्ड, जस्ट एक के बाद दूसरा, उसका जो डायरेक्शन ऑफ ट्विस्ट है, यानी कि उसमें जो तारें जिस डायरेक्शन में ट्विस्ट है वो एक में राइट साइड में ट्विस्ट रहेंगी और एक में लेफ्ट साइड में ट्विस्ट रहेंगी। स्टील्स का conveyor belt में प्रेजेंट होने की वजह से ऐसे conveyor belt का टेंसाइल स्ट्रेंथ बहुत ही हाई होता है और फैटिक स्ट्रेंथ भी बढ़ जाता है। ऐसे कन्वेयर बेल्ट्स की मैन्युफैक्चरिंग के दौरान पे सबसे पहले स्टील कॉर्ड्स को अरेंज किया जाता है, जैसे आप यहाँ पर इस डायग्राम में समझ सकते हैं। और इसको अरेंज करने के बाद में बाकी के जो लेयर्स हैं, अपर लेयर, टॉप लेयर और कोर लेयर को फिर प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी, आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।